मेरे बच्चे, क्यों इतना गुस्सा करते हो बात बात पर? ये तुम्हारा गुस्सा ना तो मुझे अच्छा लगता है, ना तुम्हारे परिवार को अच्छा लगता है। ये गुस्सा तुम्हारी परिस्थितियों को और ख़राब करेगा। तुम क्या समझते हो, मैं चित्र के रूप में या मूर्ति के रूप में तुम्हारे घर में हूँ? नहीं, मैं साक्षात हूँ। मैं तुम्हारी हर बात सुनता हूँ। जब मैं एक बार किसी का हाथ पकड़ लेता हूँ, कभी नहीं छोड़ता। मैं तेरी हर समस्या के बारे में जानता हूँ, हर तकलीफ़ के बारे में जानता हूँ। आ बैठ मेरे पास, मुझे सुना। मैं तुझसे सुनना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जो तूने मन में इतना बोझ डाल रखा है ना, उसको हल्का कर। मैं यहाँ सुनने और सुलझाने के लिए तो बैठा हूँ। तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं होगा। मैं सब संभाल रहा हूँ तुम्हारी ज़िंदगी में। बस तुम अपने गुस्से को कम करो, ये अच्छी बात नहीं है। मैं तुमसे कभी दूर नहीं जाऊँगा। तुम कई बार मुझसे शिकायत करते हो कि बाबा आप मेरा साथ छोड़ गए। मैं तुमसे वादा करता हूँ मेरे बच्चे, मैं पर्दे के पीछे आपके लिए काम कर रहा हूँ। मैं सिर्फ एक तरीका ही नहीं बल्कि एक समृद्ध तरीका बना रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम अपने कर्मों का बोझ अभी सहन कर लो। अगर इनका भुगतान अधूरा रह गया तो ये तुम्हें ज़िंदगी भर तंग करते रहेंगे। क्या पूरी ज़िंदगी में तंग होना चाहते हो? तो एक बार ही परेशानियों को सह लो ना। ज़िंदगी के सबसे बुरे दौर में तुम मुझे छोड़ने की सोच सकते हो, पर मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। मैं आपको इस खराब समय से बाहर निकालने के लिए आपके साथ रहूँगा। मैं आपको ताकत दूंगा। जब आपको लगता है कि आप आगे नहीं जा सकते, जब आप निराशा महसूस करोगे, तो मैं आपको खुशी दूंगा। मैं आपके लिए एक ऐसा रास्ता बनाऊंगा जिसे आप आसानी से पार कर पाएंगे। मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारी ये अंधेरी रात ख़त्म होने वाली है, एक नई सुबह आने वाली है जिसमें खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। घबरा मत मेरे बच्चे, बस थोड़ा समय और रह गया है। और अपने गुस्से और नकारात्मक विचारों को मत ला अपने मन में। ये परिस्थितियों को खराब करते हैं और दुखों को और बढ़ा देते हैं और रास्ता लंबा कर देते हैं। इसलिए मेरे बच्चे खुश रह, तेरे बाबा हमेशा तेरे साथ है और तेरे लिए काम कर रहा है। बस आज इतना ही। अगर आपको बाबा के संदेश अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर भी करें, ताकि बाबा के संदेश सब लोगों तक पहुंच पाएँ। ओम साई राम।